फ्रेंड्स, welcome to Farheen का किचन। तो आज हम बनाने जा रहे हैं हरे मटर के कबाब। हमने पैन में थोड़ा सा ऑयल लिया है और आधा चम्मच ज़ीरा डाल देंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे दो कप हरी मटर। ये ताज़े मटर हैं, इसको डाल दें, थोड़ा सा ऐसे स्टर कर दें। फिर हम इसमें चार हरी मिर्चें, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ले लेंगे और मिक्स कर देंगे। फिर थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देंगे, मिला दें इसको। फिर गैस के फ्लेम को कम कर देंगे और इस पर ढक्कन ढक के पाँच मिनट के लिए पकाएँगे इसे। पाँच मिनट हो चुके हैं तो ये देखिए मटर कुछ इस तरह से गली हुई है। तो फिर अब हम थोड़ी देर के लिए इसको तेज़ आंच पे भूनेंगे। दो मिनट के लिए भूनते हैं इसको। फिर गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर दें और इसे ठंडा करके हम बिना पानी के पीस लेंगे। फिर हम एक अलग बर्तन लें, उसमें सारे पेस्ट को डाल दें। दो चम्मच हम ब्रेड क्रम्स डाल देंगे। एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। एक बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। एक हरी मिर्च काट के बारीक डाल देंगे इसमें। थोड़ा सा हरी धनिया बारीक काट के डाल दें इसमें। आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच डाल देंगे काली मिर्च पाउडर। तो आलू जिसको मैंने उबाल के मैश कर लिया था उसे डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। फिर थोड़ा डाल देंगे चिली फ्लेक्स, मिक्स कर लें। हम अपने हाथों पे लगाएँगे थोड़ा सा तेल और इसमें से थोड़ा सा निकाल के अपने हाथों से राउंड शेप में इसको बना लेंगे। सारे कबाब को इसी तरह राउंड शेप में बना लें। एक अलग पैन में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने दें। तेल जब पूरी तरह से गर्म हो जाए तो हम इसमें डाल देंगे इस टिक्की को। इसे हमें कम आँच पे पकाना है। सारी डाल दें, फिर फ्लेम को थोड़ा लो कर दें और थोड़े देर के लिए जब तक कि एक तरफ थोड़ा ब्राउन ना हो जाए तब तक पकाएँ। पलट दें इसको। इस तरह से हमें कई बार पलटना है ताकि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये पूरी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसको निकाल दें और इसको हम सर्व करेंगे। हरे मटर का कबाब बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही इजी और क्विक रेसिपी होती है। चटनी के साथ इसे सर्व करें या तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.